आज मैं आपके लिए सर्दियों की बहुत ही स्पेशल और ताकतवर सौगात पिन्नी की रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर किसी को भी घर में थकान, कमज़ोरी फील होती है या फिर आप सारा दिन कंप्यूटर के आगे बैठे रहते हैं और आंखों में दर्द और थकान फील होती है, या फिर आपको पुराने से पुराना दर्द जैसे कमर दर्द या घुटनों का दर्द परेशान कर जाता है, या सर्वाइकल और माइग्रेन सर्दियों में प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ जाती है, तो ये पिन्नी की रेसिपी आपके लिए है, क्योंकि इससे आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा और फ़ायदा भी पहुँचेगा। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप में देसी घी ले लिया है। वेट में नापेंगे तो ये डेढ़ सौ ग्राम देसी घी है और कप से नापेंगे तो तीन चौथाई कप है। इसी में से हम थोड़ा-थोड़ा घी इस रेसिपी में यूज़ करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच देसी घी डाल दिया है। अब इसमें हम आधा कप बादाम डाल देंगे और इनको लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से घी में फ्राई करने से एक तो इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है, साथ ही इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। देसी घी खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसको हेल्दी फैट माना जाता है, साथ ही हार्ट हेल्थ के लिए अच्छा होता है, अच्छे डाइजेशन के लिए ज़रूरी है और हड्डियों की मजबूती के लिए भी बहुत ज़रूरी है। और बादाम भी हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। ये हमारी स्किन को स्मूथ रखते हैं, यानी अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको बादाम ज़रूर खाने चाहिए, उससे आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट और स्मूथ हो जाएगी। इससे याददाश्त तेज़ होती है, साथ ही आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी बेहतर करते हैं। और इसके साथ ही हम इसमें यहाँ पर एक चौथाई कप काजू डाल देंगे। अब हम काजू को भी इसी तरीके से हल्का सा फ्राई कर लेंगे। काजू खाने से बोन्स की ग्रोथ बहुत अच्छे से होती है, साथ ही जो माइंड है वो काफ़ी शार्पन यानी बहुत तेज़ हो जाता है। बच्चों को काजू ज़रूर देने चाहिए, साथ ही डाइजेस्टिव सिस्टम सही रहता है और शुगर लेवल को भी कंट्रोल करता है। इन दोनों को ही हमने हल्का सा फ्राई कर लिया है, तो बस अब हम इन्हें निकाल लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा घी और डाल देंगे, क्योंकि गोंद को फ्राई करने में आपको थोड़ा सा घी ज़्यादा चाहिए होता है। अब इसमें हम आधी गोंद डाल देंगे। सारी गोंद आप एक बारी में ना डालें, क्योंकि गोंद को फ्राई होने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है और इसे घी की ज़रूरत रहती है, इसलिए इसे लगातार चलाते रहेंगे। गोंद की तासीर गर्म होती है, आपको इसे सर्दियों में ज़रूर खाना चाहिए। और ये कीकर की गोंद है जो कि आपकी हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। स्पेशली न्यूली मदर्स के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है। न्यूली मदर्स के अंदर जो कमज़ोरी और जो वीकनेस फील होती है उनको, वो अगर पंजीरी या रेगुलर इस तरीके के लड्डू खाते हैं तो उन्हें इस कमज़ोरी से बहुत जल्दी से निजात मिल जाता है, यानी कि उनकी बॉडी वापस अंदर से नॉर्मल होने लगती है। साथ ही ये मांसपेशियों को भी मजबूत करती है। बच्चों, बड़ों, बुज़ुर्गों सभी के लिए ये लड्डू और पंजीरी बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। और ये देखिए गोंद जब यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो गई है तो बस अब हम इन्हें से निकाल लेंगे और दूसरी बैच की गोंद भी हम बिल्कुल इसी तरीके से फ्राई कर देंगे। और यहाँ पर ये दूसरे बैच की भी गोंद फ्राई हो गई है, तो बस अब हम इसे भी निकाल लेंगे। और अब इसी बचे हुए घी में मैं यहाँ पर एक चौथाई कप तरबूज के बीज यानी कि वाटरमेलन सीड्स डाल दूंगी। उनको भी हल्का सा बस रोस्ट कर लेंगे और ये बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं। और साथ ही किशमिश को भी हमें ज़्यादा रोस्ट नहीं करना होता है, तो इसलिए हमने किशमिश भी इसी के साथ ही डाल दी है और इन दोनों को ही बस थोड़ी देर के लिए रोस्ट करेंगे। बस आप ध्यान रखें कि गैस का फ्लेम आपको लो टू मीडियम ही रखना है, जो तरबूज के बीज यानी कि जो वाटरमेलन सीड्स हैं वो हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं, साथ ही इम्यून सिस्टम के लिए बहुत अच्छे होते हैं, हड्डियों को मजबूत करते हैं और साथ ही जो किशमिश है उसमें मैग्नीशियम, पोटेशियम और आयरन बहुत ज़्यादा पाया जाता है। किशमिश किसी भी सीज़न में खा सकते हैं, गर्मियों में आप इसे भिगोकर खाएँ और सर्दियों में आप इसे एज it is खाएंगे तो आपकी स्किन भी बहुत ही स्मूथ और हेल्दी रहती है। और ये देखिए बस कुछ सेकेंड्स में ही ये दोनों ही चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई हैं। तो बस अब हम इन्हें निकाल लेंगे। और अब मैं इसमें यहाँ पर एक कप सूखा कद्दूकस किया हुआ नारियल डाल दूंगी। आप यहाँ पर इस तरीके के नारियल का ही यूज़ करें, डेसिकेटेड कोकोनट जो आता है नारियल का बुरादा, उसे यूज़ ना करें क्योंकि उसमें ऑयल ऑलरेडी निकाला हुआ होता है। और ये जो सूखा खोपरा होता है इसमें अपना ऑयल काफ़ी होता है जो कि हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। और सूखे नारियल जो है उसमें ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो कि आपके इम्यून सिस्टम के साथ साथ आपकी हार्ट हेल्थ को भी बेहतर करते हैं। और ये देखिए बस कुछ सेकंड्स ही हुए हैं, ये नारियल हमारा यहाँ पर अच्छे से भुन गया है। तो बस अब हम इसे भी निकाल लेंगे। और अब इसी कढ़ाई में मैं बस एक चम्मच घी डाल रही हूँ और इसमें हम डाल देंगे दो कप फूल मखाने और इनको भी हम लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे। और इसमें अगर आपको कोई काला पार्ट इस तरीके का दिखाई देता है तो आप इसको हटा दें, ये इसका काला छिलका होता है जो थोड़ा सा हार्ड होता है। और मखाने खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये किसी भी तरह की आपकी शारीरिक कमज़ोरी अगर होती है कि आपको थकान कमज़ोरी जैसा फील होता है तो आपको मखाने ज़रूर खाने चाहिए। चाहे तो आप इसको हल्का सा रोस्ट करके सिर्फ नमक चाट मसाला डाल के खा लें
या फिर इस तरीके से पिन्नी या फिर लड्डू में डालकर खाएं।
और ये देखिए तीन से चार मिनट लगे हैं, हमने इसे लगातार चलाते हुए मखानों को यहाँ पर अच्छे से भून लिया है। और इस तरीके से अगर मैं क्रश कर रही हूँ तो ये क्रश हो रहे हैं, तो समझ लीजिए ये अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इन्हें भी निकाल लेंगे। और अब इसी कढ़ाई में मैं यहाँ पर थोड़ा सा घी और डाल दूंगी। अब हम सूजी भूनेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा घी का यूज़ किया है। और अब मैंने यहाँ पर ये डेढ़ सौ ग्राम सूजी ली है, कप से नापेंगे तो तकरीबन एक कप सूजी है। और इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इस तरीके से भून लेंगे।
जैसे मैंने इस पिन्नी को सूजी के साथ बनाया है, आप चाहें तो आटे के साथ बना सकते हैं, बेसन के साथ या फिर सिंघाड़े का आटा या फिर बाजरे के आटे के साथ भी बना सकते हैं। अगर आप सिंघाड़े के आटे के साथ बनाते हैं तो आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं।
सूजी कोलेस्ट्रॉल कम करती है, साथ ही वेट कम करने में हेल्प करती है। इसमें आयरन काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है और आपकी इम्यूनिटी को भी स्ट्रांग बनाती है। और जब तक हमारी ये सूजी भुन रही है हम इसे बीच बीच में इस तरीके से चलाते रहेंगे और तब तक हम जल्दी से अपने यहाँ पर ये जो हमने ड्राई फ्रूट को फ्राई किया था और रोस्ट किया था इनको हम ग्राइंड कर लेंगे। गोंद अब जब पूरी तरह से ठंडी हो गई है तो मैं आपको इस तरीके से तोड़ कर दिखा रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से तोड़ने से ये बिल्कुल चूरा हो जानी चाहिए, तो समझ लीजिए कि आपकी गोंद बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो अब मैं इसमें यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट को ग्राइंड कर लूँगी। तो सबसे पहले मैं इसमें गोंद डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसे बिल्कुल फाइन पाउडर कर सकते हैं या फिर आप इसे दरदरा भी पीस सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किसके लिए बना रहे हैं। अगर आप बड़े बुज़ुर्गों के लिए बना रहे हैं तो आप सभी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड करके लें और अगर आप बच्चों के लिए या फिर यंग लोगों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको हल्का सा दरदरा ही रखें। तो मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ इसलिए मैंने यहाँ पर इसको हल्का सा दरदरा रखा है। और अब हम इसे इस प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम नारियल को भी पल्स पर ग्राइंड कर रहे हैं।
और ये देखिए, हमने यहाँ पर नारियल को भी इसी तरीके से हल्का सा पल्स पर ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा ये ड्राई फ्रूट डाल देंगे। यहाँ पर मैं थोड़ी थोड़ी हर चीज़ बचा रही हूँ जिसे हम बाद में साबुत डालेंगे और साथ ही गार्निश में यूज़ करेंगे। काजू बादाम डाल दिए हैं और साथ ही इसमें ये तरबूज के बीज और थोड़ी सी किशमिश डाल देंगे और इनको भी हम पल्स पर ही ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल पाउडर नहीं किया है, थोड़े से इस तरीके से ये दरदरे से ही हैं। और अब हम इन्हें भी इस प्लेट में निकाल लेंगे। और अब यहाँ पर मैंने मखाने डाल दिए हैं। मखानों को भी हम पल्स पर दो बार ग्राइंड करेंगे। और ये देखिए, मखानों को भी इस तरीके से हमने थोड़ा मोटा ही क्रश किया है। और अब हम इन्हें भी इस प्लेट में निकाल लेंगे। और यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट है जिसे मैंने साबुत बचा लिया है, जिसे हम बाद में ऊपर से डालेंगे। और ये देखिए, तकरीबन 10 से 15 मिनट हो चुके हैं हमारे को सूजी को भूनते हुए। और सूजी यहाँ पर अच्छे से भुन गई है। इसका कलर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया गोल्डन सा हो चुका है। तो बस इससे ज़्यादा हम इसे नहीं भूनेंगे। और अब सूजी को हम इस यहाँ पर मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे और इसमें ये सारे ड्राई फ्रूट डाल देंगे जिसे अभी हमने ग्राइंड किया है। और साथ ही थोड़े से ही साबुत ड्राई फ्रूट डाल देंगे जिसे हमने अलग से बचा कर रखा था। जैसे मैंने यहाँ पर कुछ मखाने साबुत डाले हैं, मैं आपको सलाह दूंगी कि आप मखानों को साबुत ना डालें, सभी मखानों को ग्राइंड करके डालेंगे तो रिजल्ट ज़्यादा बेटर आएंगे। और इसमें फ्लेवर के लिए एक छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे। और अब मैं यहाँ पर इस कढ़ाई में 150 ग्राम गुड़ डाल रही हूँ। कप से नापेंगे तो तकरीबन तीन चौथाई कप गुड़ है। और अब कढ़ाई में गुड़ को मेल्ट करने के लिए हम इसमें आधा कप पानी डाल देंगे। आप चाहें तो वैसे यहाँ पर थोड़ा सा बचा हुआ घी भी डाल सकते हैं। घी हमारा तकरीबन 50 ग्राम बच गया है, पर मैं बहुत ज़्यादा घी इसमें नहीं डालना चाहती हूँ, तो इसलिए मैंने यहाँ पर पानी डाला है। और आप इसकी शेल्फ लाइफ की बिल्कुल टेंशन ना लें, ये बहुत जल्दी से ख़राब नहीं होती है। आप इसे तकरीबन एक हफ्ते तक रूम टेम्परेचर पर छोड़ सकते हैं और इसे फ्रिज में तो आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और ये देखिए, हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, इसमें कोई तार नहीं बनानी है, बस ये गुड़ पूरी तरह इसमें मेल्ट हो जाए और एक उबाल आ जाए, बस इतना ही आपको इसे पकाना है। और ये देखिए, जब गुड़ पूरी तरह मेल्ट हो गया है, इसमें एक उबाल आ चुका है, तो बस अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम इस गुड़ के मिक्सचर को इस मिक्सिंग बोल में छान लेंगे, जिसमें हमने यहाँ पर ड्राई फ्रूट और सूजी डाली हुई है। इस तरीके से छानने से इसमें जो भी इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो निकल जाती हैं। यहाँ पर हमने सारे गुड़ को इसमें छान लिया है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इन सभी चीज़ों का जो मेजरमेंट है वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, कप के हिसाब से भी और ग्राम्स के हिसाब से भी, जिससे आप इस रेसिपी को आसानी से बना सकते हैं बिना किसी गलती के। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें से हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, पहले इसे हाथ के बीच अच्छे से प्रेस करते हुए इकट्ठा करेंगे और उसके बाद इस तरीके से इसे राउंड शेप दे देंगे। और ये देखिए, इस तरीके से आपने सारी पिन्नी बना करके तैयार कर लेनी है। ये देखने में जितनी बढ़िया लग रही है ना, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है और हेल्दी तो बहुत ही ज़्यादा है। और इसे बच्चे, बड़े, बुज़ुर्ग सभी खा सकते हैं। बस बुज़ुर्गों के लिए बना रहे हैं तो आप सभी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड करके लें।
और अगर आप ये एक पिन्नी गर्म दूध के साथ सुबह नाश्ते में ले लें तो आपका नाश्ता कंप्लीट हो जाता है और न्यूली मदर्स के लिए तो ये एकदम वरदान की तरह है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आप मुझे कहाँ से, कौन से देश से देखते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरीके से आपसे जुड़ करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.